हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना मुजफ्फरपुर बिहार से आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। फ्रेंड्स, एक सप्ताह के लिए मैं मायके गई थी तो दिखाती दिखाती हूँ गार्डेन का क्या हाल हो गया। देखिए, सारे पौधे सूख गए, पीले पीले से हो गए और सारे के पत्ते पीले हो गए। और यहाँ देखिए सारे पौधे भी सूख गए, मात्र एक दो पौधे लगे हुए हैं। ये पपीता का पौधा निकला हुआ है। ये हमारा कुंदरू का पौधा, वही जो मैं कटिंग से लगाई थी वही एक कुंदरू का पौधा है और इसमें बहुत सारे छोटे छोटे से कुंदरू अब निकलने लगे हैं। देखे वही कटिंग लगाया हुआ है। और इधर मैं कुछ मिट्टी भी बना ली हूँ। और इधर जो मैं कुछ बीज डाल के गई थी, एक भी पौधा नहीं निकला क्योंकि पानी नहीं पड़ा तो सूख गया सारा। निकला भी होगा तो बेबी प्लांट छोटे छोटे से सूख गए होंगे। और ये मेरा पुदीना भी सूख गया। मैं वहीं से करी पत्ता लेके आई हूँ, करी का पत्ता का प्लांट, तो मैं आज इसको भी लगा दूँगी। और ये हमारे टमाटर के कुछ पौधे निकले हुए हैं तो इसको भी लगा देंगे। फ्रेंड्स देखिए गार्डन का हाल अभी बुरा है, कुछ भी नहीं है, हरियाली गायब है अभी गार्डन से। जो थे वह भी सूख गए, तो इसमें लगा दे रहे हैं करी पत्ते। किसी भी प्लांट को लगाने से पहले मिट्टी को ज़रूर हल्का कर लें। ये मेरे छोटे छोटे से तीन पौधे हैं, पतले पतले से, तो मैं एक ही जगह लगा दे रही हूँ। मेरे पास एक करी पत्ते के हैं पौधे, पर वो थोड़े से बीमारू टाइप लग रहे हैं, तो अल्टरनेटिव रखना चाहिए। अगर वो सूख जाता है तो मेरे पौधे कामयाब हो जाएंगे। और इसमें ट्रांसप्लांट करना है तो मैं पानी रख देती हूँ और पाँच मिनट के बाद इसको लगा दूँगी। अब हमारे पाँच मिनट हो गए, देखिए कितने आसानी से निकल गए। जैसे जैसे अब मिट्टी बनाते जाएंगे मैं बीज सब डालते जाऊंगी। मेरा फ्रेंड्स इस बार जो ऑनलाइन बीज मंगाई बिल्कुल अच्छा नहीं निकला। और देखिए सारे सूखे हुए हैं तो इसको हार्वेस्टिंग कर लेते हैं। बहुत सारे तो छोटे-छोटे से घिया निकले भी, लेकिन छोटे में ही और सूख गए। देखिए कैसे सूख गया हमारा पौधा।
जब हम गार्डनिंग करते हैं तो पूरा ध्यान हमारे गार्डन में होता है। अगर कहीं जाना होता है तो थोड़ी सी परेशानी होती है। मैं काम वाली को बोल के गई थी पर वो पानी नहीं दी,
कहलकै बेसन
तो सारे को हार्वेस्टिंग कर ले रहे हैं।
वीडियो एना कऽ कऽ बना लै छी फोटो आ ओकरा बाद साउंड डालै छी।
फिर अब नए पौधे जब लगाएंगे तब हमारे गार्डन में हरियाली आएगी।
एके बेर मिट्टी नहि ने भराइ छै मिट्टी।
जैसे जैसे हमारे मिट्टी मिल रहे हैं, बीज डाल रहे हैं, बीज निकलेंगे। और देखिए कुंदरू भी निकला, अभी दो चार ही निकल रहा है पर निकल रहा है।
तब ने छोड़ देलकै। आराम केकरा नहि मिलल।
और साग की हार्वेस्टिंग तो कहिए नहीं, सारे साग को रूट सहित अब हटा दे रहे हैं।
कोइ गहरा पर चढ़ जाइ छै तऽ विटामिन डी के नामे।
लाल वाले साग नहीं होते हैं जल्दी, लेकिन ये साग जो होते हैं बिना बीज गिराए हुए ही हो जाते हैं। बिल्कुल मैं एक साल ही बीज गिराई थी एक सीज़न में, और दोबारा कभी मैं साग की बीज नहीं डाली। और फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे कितने सारे साग निकलते हैं। और कुछ नूनी की साग भी ले ले रहे हैं। नूनी का साग भी बहुत टेस्टी होता है, थोड़े से इसमें खट्टापन, खट्टेपन का टेस्ट आता है। और देखिए इतनी हार्वेस्टिंग मैं इधर इतने मिट्टी भी मिला के रख ली हूँ। और देखिए छोटे-छोटे से प्लांट भी लगा लिए हैं। और इधर जो मैं मई जून में लगाई थी टमाटर, वो हमारे यहाँ गर्मी में टमाटर नहीं होता है तो फ्रेंड्स इसकी। और इधर कुछ मैं सरसों की खली जो मैं होममेड बनाई हूँ उसको फूलने के लिए डाल दे रहे हैं। सारे प्लांट में थोड़े थोड़े से दे देंगे। मिट्टी मिलाने, जब मिट्टी हम मिलाते हैं तो हमारे पास अभी खली नहीं थी, तो मैं कैसे बनाई हूँ मैं आप सबों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और इसके फ्रेंड्स रिजल्ट भी देखिएगा कितना अच्छा होता है। मैं बराबर ऐसे करती हूँ। देखिए इतने सारे मिट्टी तैयार है।
अभी ओवरव्यू दिखाने के लिए तो मेरे पास कुछ भी नहीं है और इधर भी मिट्टी कुछ बना के रख ली। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, मेरी मेहनत अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और एक फ्रेंड्स छोटा सा कमेंट्स कर दीजिए, एक छोटा सा कमेंट्स आपका हमारा हौसला बढ़ा बढ़ाता है। Thank you. फिर मिलूँगी अगले वीडियो में और आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा।